हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel designer knowledge में। दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ palazzo pant ka एकदम नया डिजाइन। वैसे तो आपने बहुत सारे डिजाइन देखे होंगे, लेकिन ये डिजाइन एकदम नया है। तो क्या करना है, वीडियो को एंड तक देखना है। वीडियो पसंद है तो वीडियो को Like करें और मेरे यूट्यूब चैनल को Subscribe करें। तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू और सीख लेते हैं कुछ नया। आप देख सकते हैं दोस्तों palazzo pant को मैंने इस प्रकार से रखा हुआ है, ठीक है। आपने ये देखो, ये हमारी मोरी वाली साइड है और इसके ऊपर मैंने पेपर पेस्टिंग चिपका दी है। तो इसकी लंबाई मैंने कितनी ली है ये देखिए, यहाँ से साढ़े नौ इंच पर मैंने इसकी लंबाई ली है, ठीक है। और चौड़ाई है वो है पाँच इंच की। साढ़े नौ की लंबाई इस प्रकार से और पाँच इंच की इस प्रकार से। और आपने palazzo pant के बिल्कुल सेंटर में ये चीज़ चिपका देनी है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, आपने बिल्कुल सेंटर में ये देखिए इस तरीके से मैंने लाइन खींच दी है। और ये देखिए सेंटर से यहाँ से डेढ़ इंच का एक निशान और यहाँ पर भी मैंने डेढ़ इंच का निशान, इसे सीधा निशान खींच दिया है। और इस तरफ भी सेंटर से डेढ़ इंच का निशान इस तरफ और डेढ़ इंच का इस तरफ और डेढ़ इंच का इस तरह सीधी लाइन मैंने यहाँ से भी खींच दी है, ठीक है। इसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ से सेंटर में से कट करना है। ये देखिए यहाँ से इस प्रकार से, ये देखिए यहाँ तक मैंने कट डाल दिया है, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ से ये देखिए यहाँ तक कट डालना है और यहाँ पर भी इसी प्रकार से ये देखिए इस तरीके से यहाँ तक कट डालना है, ठीक है। ये सारे कट मैंने कटिंग कर लेने हैं। ये देखिए दोस्तों यहाँ से डेढ़ इंच के जो निशान लगाए थे हमने इसमें सारे कट इस प्रकार से डाल दिए, ठीक है। इस तरफ भी ये देखिए, ठीक है। इसी तरीके से आपने करना है। और फिर उसके बाद क्या करना है, पैंट को इस तरफ से घुमाना है। ये देखिए इस प्रकार से करना है। इस वाले कपड़े को ऐसे पकड़ेंगे, ठीक है, ऐसे फोल्ड करना है, ठीक है, अच्छे से देख लीजिए। और फिर यहाँ पे ऐसे नकुल से स्क्रैच करेंगे। उसके बाद इस वाले कपड़े को देखिए इस प्रकार से ऐसे फोल्ड करना है। तो ये बन गया हमारा ट्रायंगल, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक कच्ची सिलाई यहाँ पर लगानी है, बाद में इस सिलाई को हम खोल देंगे। उसके बाद ये देखिए इस वाले कपड़े को भी हमने ऐसे करना है, ठीक है। ये देखिए गौर से देखिए इस तरीके से ऐसे करना है, ठीक है। और इस कोने को पकड़ के यहाँ पर रखना है। ये देखिए ये लास्ट वाला है, इसे भी इस प्रकार से करना है।
अब इस तरफ के भी ये देखिए ऐसे फोल्ड करते हुए और इस वाले हिस्से को ऐसे फोल्ड करना है। अब ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने कच्ची सिलाई लगा दी है। क्या करना है, इस कपड़े को भी ऐसे फोल्ड कर देते हैं हम, यहाँ पर सिलाई लगा देते हैं। अब क्या करना है दोस्तों, इसके ऊपर हमने अच्छे से प्रेस कर देनी है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने प्रेस कर दिया है। अब क्या करना है, हमने इस वाले हिस्से को ये देखिए यहाँ से थोड़ा इस प्रकार से फोल्ड करना है। ये आपने पहले ही फोल्ड कर लेना है, ठीक है। जब आप ये ट्रायंगल की सिलाई लगाते हो तभी फोल्ड करना है। इस वाले हिस्से को दोस्तों हमने फोल्ड कर दिया, ये देखिए नीचे की तरफ, ठीक है। अब क्या करना है, इस तरीके से हमने एक पेपर लेना है, ठीक है। और ये देखिए, ये हमने नेट का फैब्रिक लिया है, ये हमने डबल फैब्रिक लिया है, ठीक है। इसे इस प्रकार से फोल्ड करते हुए हमने इसके ऊपर सेट करना है। ये देखिए दोस्तों, नेट को मैंने पेपर पे सेट कर दिया है। अब क्या करना है, इसके बाद हमने इस हमारे प्लाजो पैंट के डिज़ाइन को इस प्रकार से हमने इसके ऊपर ऐसे रखना है। अच्छे से आपने इसे सेट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पर सिलाई लगानी है। दोस्तों आप चाहें तो इसके अंदर सेफ्टी पिन भी लगा सकते हैं, तो जिससे कि आराम से ये सेट हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, इसके बाद हमने क्या करना है, इस प्रकार से लेस लेना है और लेस को यहाँ पर लगाना है हमने। आप अपनी मर्जी से कोई भी लेस इसमें लगा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इसके ऊपर मैंने लेस लगा दी है। अब हमने क्या करना है, ये देखिए नीचे वाला जो पेपर लगा हुआ है इसे हमने अलग कर देना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने नीचे से पेपर जो लगा था उसे हटा दिया है। अब इसके बाद क्या करना है, ये देखिए एक पट्टी है, इस पट्टी की चौड़ाई मैंने कितनी मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए इसकी मैंने ली है दो इंच की चौड़ाई।
इस प्रकार से मैंने दो इंच की चौड़ाई ली है और इसके ऊपर मैंने आप देख सकते हैं पेपर पेस्टिंग चिपका दी है। पेपर पेस्टिंग चिपकाने के बाद मैंने क्या किया, एक तरफ से कपड़े को ऐसे फोल्ड करते हुए प्रेस की है, ठीक है, और दूसरी तरफ से ये देखिए इस कपड़े को ऐसे फोल्ड के प्रेस की है, फिर उसके बाद एक फोल्ड ऐसे किया है, ठीक है। अब इसके बाद क्या करना है आपने, ये देखिए इस palazzo pant को इस प्रकार से आपने रखना है, ठीक है। और ये देखिए इस वाले हिस्से को इस तरीके से आपने रखना है ऐसे ही, ठीक है। और ये वाला कपड़ा इसके ऊपर आ जाता है, तो यहाँ पर किनारे पे सिलाई लगानी है। ये देखिए दोस्तों डिज़ाइन बनकर हमारा तैयार हो गया है। अब हमने क्या करना है, इस palazzo pant को ये देखिए इस प्रकार से मैंने ऐसे करते हुए यहाँ पर फिटिंग की सिलाई लगानी है, ये देखिए, ठीक है, ये वाली सिलाई फिटिंग की लगा देने हैं। ये देखिए दोस्तों पैंट की मोरी का डिज़ाइन हमने बना दिया है। दोस्तों ये थी मेरी छोटी सी वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much.